ओनली थ्री मिनट्स में करूंगा टॉपिक क्लियर। आज की वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे Tally Prime software में किसी भी Stock-Item में Alternate Unit को सेट करना और वाउचर Entry में Alternate Unit को Use करना। दोस्तों जब आप Stock-Item create करेंगे उसी समय आपको Alternate Unit भी सेट कर लेनी है। Stock-Item creation में आ जाइए, एफ ट्वेल्व प्रेस करिए और इस जगह पर आ जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में। यहाँ पर इन्वेंट्री डिटेल्स के अंतर्गत दोस्तों आपको लिखा हुआ मिलेगा Use Alternative Units, इसको आपको यस करके रखना है, तभी आप किसी Stock-Item में Alternate Unit को सेट कर पाएंगे। यहाँ पर आपको नेम डाल देना जिस नेम से Stock-Item create करने आ रहे हैं, अंडर जिस भी ग्रुप के रखना है वो आप रख लीजिए। अब यहाँ पर यूनिट में आपका कर्सर आ जाएगा। हुआ ये दोस्तों कि शुगर जो Stock-Item है इसको जब मैं खरीदता हूं तो बैग में खरीदता हूं, यानी 40 किलोग्राम का एक बैग आता है तो बैग में खरीदता हूं, और जब मैं सेल करता हूं तो सेल करता हूं किलोग्राम्स में, है ना। तो मैं क्या करूंगा, किलोग्राम्स को मुख्य यूनिट बना लूंगा और बैग को बना लूंगा Alternate Unit. तो यूनिट में क्या करना है, आपकी जो मुख्य यूनिट है उसको सेट कीजिए। तो यहाँ पर मैं किलोग्राम्स रख देता हूँ। Alternate Unit में जो हमारी Alternate Unit बनानी है वो मैं सेट करनी है वो यहाँ पर कर सकता हूँ। तो बैग जो हमारी यूनिट है क्रिएट मैंने कर रखी है तो बैग को मैं इस जगह पर कर देता हूँ। यहाँ पर क्या हो गया, मुख्य यूनिट हमारी किलोग्राम होगी, Alternate Unit होगी बैग। अब इस जगह पर जब दोस्तों आएंगे तो वेयर में हमारा कर्सर है और यहाँ पर जीरो बैग लिखा है, एक कर दूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा। तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है एक बैग बराबर कितने किलोग्राम, तो यहाँ पर मैं कर दूंगा चालीस किलोग्राम, यानी एक बैग बराबर चालीस किलोग्राम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बता दिया कि एक बैग बराबर चालीस किलोग्राम है और मुख्य यूनिट हमारी किलोग्राम है और Alternate Unit है हमारी बैग। अब आपको क्या करना है, जिस तरह से Stock-Item create करते हैं उस तरह से Stock-Item सारी डिटेल देते हुए यहाँ पर क्रिएट कर लीजिए। और यहाँ पर ये टैक्सेबल है तो पांच परसेंट मैंने टैक्स सेट किया, इस जगह पर आ गया। टाइप ऑफ सप्लाई हमारा कर्सर आ गया, गुड्स लिया मैंने इस जगह, रिपोर्टिंग यूनिट क्वांटिटी कोड, तो यहाँ पर जो मुख्य यूनिट है हमारी उसी में मैं रिपोर्टिंग करना चाहूंगा। तो यहाँ पर रिपोर्टिंग यूनिट क्वांटिटी कोड में मैंने किलोग्राम्स को लिया और इस तरह से दोस्तों मैंने इस Stock-Item को क्रिएट किया और यहाँ पर Alternate Unit को भी सेट कर दिया। अब किस तरह से Use करना, चलिए चलते हैं वाउचर Entry में आ गया और यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर एक परचेज करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर रमन ट्रेडर्स से मैंने परचेज किया और जो Stock-Item मैंने यहाँ पर क्रिएट किया था वो मैंने यहाँ पर ले लिया। अब किस तरह से आप Use करेंगे तो आप समझ लीजिए, यहाँ पर जब भी आपको Alternate Unit को Use करना है तो उसको लिखना होगा। जैसे कि मैंने चालीस बैग परचेज किए हैं तो यहाँ पर मैं चालीस डाल दूंगा और बैग जरूर लिखना पड़ेगा मुझे, यानी Alternate Unit भी डालनी पड़ेगी। जैसे मैंने चालीस बैग लिखकर एंटर प्रेस किया सोलह सौ किलोग्राम हो गया, क्योंकि मैंने वहां पर बता दिया था एक बैग बराबर चालीस किलोग्राम। और नीचे देखेंगे तो चालीस बैग भी ब्रैकेट में सो रहे हैं। रेट के कॉलम में आपका कर्सर आ जाएगा, जो भी आपकी प्रति बैग रेट है वो यहाँ पर डाल दीजिए। तो यहाँ पर सोलह सौ रुपये प्रति बैग रेट है, मैंने सोलह सौ डाल दिया, एंटर प्रेस किया। यहाँ पर भी दोस्तों आपको Alternate Unit लिखनी होगी। जैसे Alternate Unit लिखा तो ये देखिए चौंसठ हजार रुपए यहाँ पर हो गया। तो इस तरह से आपको Alternate Unit के साथ इसको Use करना है। अब मैं क्या करता हूं, जब आप सेल करने जाएंगे दोस्तों और यहां पर आपको Alternate Unit नहीं मुख्य यूनिट Use करना है, तब आप क्या कीजिए, आप Alternate Unit को यहाँ पर लिखेंगे नहीं। जैसे कि मैं बीस किलोग्राम बेचने जा रहा हूं, बीस के बाद मैं एंटर प्रेस कर दूंगा तो अपने आप यहाँ पर किलोग्राम आ जाएगा और देखिए नीचे आ गया पॉइंट फाइव जीरो बैग, है ना। और यहाँ पर बीस किलोग्राम है, एक किलोग्राम की रेट कितनी है, पैंतालीस रुपये प्रति किलोग्राम, और मुझे यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना होगा तो अपने आप यहाँ पर यानी मुख्य यूनिट अपने आप आएगी। और जब आपको Alternate Unit Use करना है तो वो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इसको Use कर सकते हैं। धन्यवाद।